नमस्कार दोस्तों में रुडूप चैल में आप लोग का स्वागत है 36 गड़ के जिला सैनिक कल्याण काल्यों में भरती के लिए विज्यापन जारी किया गया है तो इस विडियों हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं तो विडियों को शुरू करते हैं दोस्तों आप लोग यहां देख सकते हो जो भरती किया जाना है विज्यापन जारी किया गया पांच अगस 2021 को आप लोग यहां विशाय देख सकते हो संचाल लाए सैनिक कल्यार 36 गड़ के अधिनस जिला सैनिक कल्यार काल लायों के तृतिय तथ चतुर स्रेडी के पदो को भूत पूर्व सैनिकों से सीधी भरती द्वारा भरे जाने हैं तू अवेदन पत्र जारी किया गया है दोस्तों जो विज्यापन जारी किया गया है वो भूत पूर्व सैनिकों के लिए किया गया है इसमें केवल जो चत्तियर के भूत पूर्व सैनिक है वो ही अवेदन कर सकते हैं आप लोग यहां पत का नाम देख सकते हो कल्यांट सायोजक पदो की संख्या एक है मासिक वेतन दिया जाएगा 35,400 रुपए से लेके 1,12,400 रुपए तक कल्यांट सायोजग की जो निक्ति किया जाएगा वो अमीगापूर में किया जाएगा ब्रात्य के लिए पदो की संख्या एक है मासिक वेतन दिया जाएगा पंद्रा हजार चैसोर रुपे से लेके उन् चासाजार चार सुरुपे तक चवकिदार कब निप्ति किया जाएगा जिला सैनिक कल्याण कालाय अंबिकापूर और जगदलपूर में संचाल नालाय सैनिक कल्याण 36 गए अधिनस जिला सैनिक कल्याण कालाय में त्रितियत चतुर्त स्रेडी के स्विक्रित निमलिखित पदों को विभागिय भरती नियमनुसार राज्य के विविन नवर के उप्युक भूत पूर्व सैनिकों से भरा जाना है इस समद में जिला सैनिक कल्यार कालयों को अवेदन पत्र का प्रारूप भेजा गया है एक चुक भूत पूर्व सैनिक अपने जिला सैनिक कल्यार कालयों जहां भूत पूर्व सैनिक का रोजगार जिला सैनिक कल्यार कालयों से अवेदन 20 अगस 2021 तक भेज जाने हैं तू निवेदन किया गया है जो भूत पूरो सैनिक हैं उनको रोजगार कालाय में पंजियन कराना जरूरी है और जो अंतिम्थिती आप लोग यहां पर देख सकते हो 20 अगस्त 2021 है अगर आप लोगों इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप लोग जिला सैनिक कल्यान कालायों में जाकर समपर कर सकते हों या तो मैं इस वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विग्यापन का लिंक दे दूँगा आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड कर सकते हों आशा है कि आप लोग वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए सेर के ताकि ऐसी काम्प्यूटर जुरतमन लोगों तक पहुंच सके इस विडियो से रिटेड अगर आप लोग कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट किये ताकि हम आप लोग के सवालों का जवाब दे सके विडियो देखने के लिए धन्यवाद